बच्चों welcome to video lecture number two of day ten. ये डे टेन का सेकेंड वीडियो लेक्चर है। इसमें हमारा जो टॉपिक है वो है integration of a binomial differential. Binomial differential बोलने का मतलब क्या है कि ये जो लिखा हुआ है ना, इसमें बाइनोमियल थ्योरम मतलब ये हमारा लिखा हुआ a plus b x to the power n पे पावर पी, ये हमारा बाइनोमियल क्या लिखा हुआ टर्म लिखा हुआ है, और ये क्या हमारा डिफरेंशियल है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, बाइनोमियल डिफरेंशियल। इस टाइप के इंटीग्रल को हम सॉल्व कैसे करते हैं, सबसे पहले बात की तुम इसे पहचान लो, एक बार फॉर्मेट देख लो क्या है, ठीक है। इसमें m n और p, ये जो m दिख रहा है, ये जो n दिख रहा है और ये जो p दिख रहा है, ये हमारा कोई भी रैशनल नंबर हो सकता है, ठीक है। इसमें कुछ केस है, अगर याद रख सकते हो तो अच्छी बात है, नहीं याद रख सकते हो तो आईक्यू से भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। याद रखोगे तो डायरेक्ट सॉल्व हो जाएगा, कोई दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें सबसे पहली बात क्या है कि अगर ये जो तुम्हें p, m और n चाहे कुछ भी हो, ये m और n चाहे कुछ भी हो, अगर ये p तुम्हें पॉजिटिव इंटीजर दिखे तो अगर ये p तुम्हें पॉजिटिव इंटीजर दिखे तो तुम इसमें आंख बंद करके बाइनोमियल थ्योरम लगा दो। अगर मान लो ये p पॉजिटिव इंटीजर है, ये p हमारा पॉजिटिव इंटीजर है, मान लो p का वैल्यू थ्री है, तो इसमें क्या करोगे, जब इसको तुम एक्सपेंड करोगे बाइनोमियल थ्योरम से तो टोटल कितने टर्म्स आएंगे, चार टर्म्स आएंगे। उन चारों टर्म्स को जब तुम x to the power m से मल्टीप्लाई करोगे, अगेन चार टर्म्स जनरेट होंगे। उन चारों टर्म्स को अलग अलग करके इंटी अलग अलग उनका इंटीग्रल निकाल लो, आंसर आ जाएगा। बट अगर p हमारा इंटीजर हुआ, ये जो p दिख रहा है ना, ये p, अगर ये हमारा p इंटीजर हुआ और निगेटिव इंटीजर हुआ, तो फिर हम क्या करेंगे कि x को t to the power k के इक्वल लिखेंगे। और k क्या है हमारा, k एलसीएम हो जाएगा किसका, m और n का। M और n के जो डिनोमिनेटर में फंक्शन, ये डिनोमिनेटर में जो नंबर होगा ना, उसका एलसीएम होगा। अगर m हमारा रैशनल फंक्शन है और n, सॉरी, अगर m हमारा रैशनल नंबर है और n भी रैशनल नंबर है तो उसके डिनोमिनेटर में दो नंबर होंगे, उनका एलसीएम ले लो। उसको क्या करो, उनके एलसीएम को t का पावर बना दो, तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। केस नंबर थ्री में क्या बोल रहा है, अगर m plus one upon n ये इंटीजर हुआ तो तुम्हें क्या करना है, इस ब्रैकेट के अंदर जो लिखा है ना a plus B x पे पावर n, इसको तुम्हें किसके इक्वल प्रूफ ये लिखना है, t to the power alpha के। और अल्फा क्या है, is the denominator of the fraction p। ये जो फ्रैक्शन p है ना, ये जो p है, इसके डिनोमिनेटर का क्या है हमारे पास, इसका डिनोमिनेटर है। अल्फा क्या हमारा, denominator of the fraction p। क्या बोला मैंने, अगर m plus one upon n इसका वैल्यू तुमने कैलकुलेट किया और ये अगर हमें इंटीजर मिल गया, चाहे पॉजिटिव इंटीजर हो चाहे निगेटिव इंटीजर हो, तो ये जो ब्रैकेट के अंदर लिखा है ना a प्लस बी एक्स पे पावर n, इसको किसके इक्वल लिखो, t to the power alpha के इक्वल लिखो। और अल्फा क्या है, डिनोमिनेटर है किसका, ये जो p अगर हमारा रैशनल नंबर होगा तो इसके डिनोमिनेटर में एक नंबर होगा, वही पावर बनेगा ये अल्फ़ा टी का, टी का ये पावर बन जाएगा, ठीक है। चौथा केस में क्या है कि अगर m plus one upon n plus p ये हमारा एक इंटीजर है, देन पुट ये जो ब्रैकेट के अंदर है ना, ये ब्रैकेट के अंदर, इसको किसके इक्वल लिखो, t to the power alpha into x to the power n, इसके इक्वल लिखो, ठीक है। जहाँ पे हमारे पास अल्फा अगेन वही है, denominator of the fraction p, याद रख सकते हो तो ठीक है, अच्छी बात है, नहीं तो क्वेश्चन जो आएगा ना वो डायरेक्ट तुम अगर प्रैक्टिस होगी ना तुम्हारी तुम्हारी तो डायरेक्ट भी तुम सब्स्टिट्यूशन प्रॉपर सब्स्टिट्यूट करके आंसर निकाल लोगे। अब यहाँ पे देख लो पहला केस क्या हमारे पास, पहले केस में ये हमारा a प्लस किसका काम कर रहा है, ये हमारा a plus b x to the power n का काम कर रहा है, और ये x पे जो पावर है, चलो इसको मैं लिखता हूँ ऐसे, ये हमारे पास क्या है, x पे पावर वन अपॉन थ्री, फिर यहाँ पे क्या है टू प्लस एक्स पे पावर वन अपॉन टू और उस पे पावर टू डी एक्स है। तो यहाँ पे ये वन अपॉन थ्री किसका काम कर रहा है, ये जो वन अपॉन थ्री है ये तो m का काम कर रहा है, ठीक है। और ये जो x, ये वन अपॉन टू किसका काम कर रहा है, ये तो हमारा n का काम कर रहा है, और ये टू किसका काम कर रहा है, ये p का काम कर रहा है। तो मैंने क्या बोला कि अगर जब भी तुम्हें p पॉजिटिव इंटीजर दिखे तो आंख बंद करके क्या करो, बाइनोमियल थ्योरम लगा दो, तो उसमें तो सिंपल बाइनोमियल थ्योरम लग जाएगा। ये क्या हो जाएगा, x पे पावर वन अपॉन थ्री और इसमें क्या होगा, a square plus two a b तो four root x plus b square तो x और डी एक्स हो जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई कर दो सभी से, तो ये क्या हो जाएगा, फोर एक्स पे power one upon three plus four, one upon three plus one upon two, ये क्या आ जाएगा five by six plus one upon three plus one four by three, x पे पावर क्या आ जाएगा फोर बाई थ्री। अब इसको अलग अलग क्या कर लो तुम, इंटीग्रेट कर दो, आंसर आ जाएगा। यहाँ से खुद ही कर लेना, इवेलुएट योर सेल्फ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, इसे हमें इंटीग्रेट करना है आई को। क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, एक्स पे power minus two by three और वन प्लस एक्स पे पावर वन बाई थ्री पे power one by two d x, ऐसे लिख सकते हैं ना। अब यहाँ पे बताओ m का काम क्या कर रहा है, ये तो एग्जैक्टली उसी फॉर्मेट में है, तो m का काम क्या कर रहा है minus two by three, n का काम क्या कर रहा है वन बाई थ्री, और p का काम क्या कर रहा है वन बाई टू, ठीक है। तो एक बार हमने इसको हम्म, क्या करें, m plus one upon n calculate करते हैं, m plus one upon n calculate करते हैं, m plus one upon n, m का काम कर रहा है minus two by three plus one upon n का काम कर रहा है वन बाई टू, तो ये भी हो गया one by two upon one by two, क्या मिल गया हमें वन, वन क्या हमारा इंटीजर है। तो इस केस में क्या बोला था, सेकेंड केस में ना क्या करते, इसको किसके इक्वल करते हैं, t to the power alpha के इक्वल करते हैं, और अल्फा क्या हमारा is the denominator of fraction p, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स क्यूब पे पावर वन अपॉन थ्री। ये बोल रहा है कि डिनोमिनेटर ऑफ फ्रैक्शन पी, तो इसके लिए तुम क्या करो, यहाँ पे ये जो दिख रहा है ना फ्रैक्शन, इसका डिनोमिनेटर क्या है, टू है ना, तो इसको तुम किसके इक्वल कर लो, इसको तुम कर दो टी स्क्वायर के, ठीक है। अब इसको तुम डिफ्रेंशिएट करो एक्स के रिस्पेक्ट में, तो क्या हो जाएगा वन बाई थ्री एक्स पे पावर क्या हो जाएगा one by three minus one, और ये तो अभी हमने डी एक्स, ये क्या हो जाएगा टू टी डी टी। तो यहाँ से हमें क्या मिला वन बाई थ्री एक्स पे पावर क्या मिलेगा minus two by three d x is equals to two t d t, ठीक है। तो यहाँ से हमें डी एक्स का वैल्यू क्या मिल जाएगा सिक्स टी अपॉन एक्स पे power minus two by three d t, तो ये क्या हो जाएगा सिक्स एक्स पे power two by three t d t, ठीक है। यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे डी एक्स का वैल्यू तो हमने फाइंड आउट कर लिया ना, तो डी एक्स हमें क्या मिल गया सिक्स एक्स पे power two by three t d t. तो अब हमारे पास क्या है, एक्स पे power minus two by three one plus x पे पावर वन बाई थ्री पे power one by two d x, ये था हमारा इंटीग्रल, ठीक है। तो इसके लिए तो तुम क्या करो कि एक्स पे power minus two by three one plus x to the power one by three को हमने टी स्क्वायर बोला, इस पे पावर वन बाई टू, और डी एक्स को हमने क्या बोला सिक्स एक्स पे power two by three d t. ये और ये तो कैंसिल हो गया और ये भी कैंसिल हो गया, सिक्स को बाहर हमने निकाल लिया, तो हमें क्या मिल गया टी, और ये और ये भी कैंसिल हो गया ना, डी एक्स हमने क्या पुट किया है, ये टी भूल गए तो यहाँ पे टी भी होगा ये, ठीक है। तो ये टी और यहाँ पे ये टी मिलके हो जाएगा टी स्क्वायर डी टी। तो ये क्या हो जाएगा, six t cube upon three plus का सी, ऐसे हो जाएगा। तो ये हो जाएगा two t cube plus c, two, और टी हमने किसे बोला है, टी हमने हमारा क्या है, अच्छा यहाँ पे हमारे पास टी है रूट अंडर दिस है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स पे पावर वन अपॉन थ्री, इस पे पावर क्या हो जाएगा स्क्वायर रूट, और इस पे पावर क्या हो जाएगा ये थ्री प्लस का सी, तो ये हो जाएगा टू, और यहाँ पे क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स पे पावर वन बाई थ्री पे पावर क्या हो जाएगा थ्री बाई टू पे पावर हो जाएगा three by two plus c, ठीक है। अब बच्चों कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लो जेईई मेंस का, 2019 का क्वेश्चन है। ये क्या बोल रहा है, एफ एक्स दे रखा है इसके इक्वल, और एफ ऑफ ज़ीरो जो एफ एक्स फंक्शन है ना वो इंटीग्रल के फॉर्म में दे रखा है, और फिर क्या बोल रहा है कि एफ ऑफ ज़ीरो ज़ीरो के इक्वल है, तो एफ ऑफ वन का वैल्यू बताओ। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को देखकर हमारे दिमाग में क्या आएगा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का हाईएस्ट पावर क्या है, न्यूमरेटर का तो हाईएस्ट पावर एट है और डिनोमिनेटर का हाईएस्ट पावर क्या है, फोर्टीन है। तो सबसे पहला काम क्या करेंगे हम लोग कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को x के हाईएस्ट पावर से डिवाइड कर देंगे, तो हमारा एफ एक्स फंक्शन क्या बन जाएगा, एफ एक्स ये फंक्शन बन जाएगा ना, फाइव एक्स पे पावर एट, एक्स पे पावर फोर्टीन है तो एक्स पे पावर फोर्टीन से हमने डिवाइड कर दिया, प्लस सेवन एक्स पे पावर सिक्स अपॉन एक्स पे पावर फोर्टीन, ठीक है। यहाँ क्या होगा, x square plus one plus two x पे पावर सेवन, अगर डिनोमिनेटर को अगर तुम एक्स पे पावर फोर्टीन से डिवाइड करोगे, चलो कर देता हूँ, एक स्टेप लिख देता हूँ, तो क्या हो जाएगा फाइव अपॉन एक्स पे power eight plus six fourteen, six होता है, प्लस सेवन, और यहाँ पे क्या होगा एट एक्स पे पावर एट, ठीक है। और इसको अंदर ले जाओगे तो x square plus one plus two x पे पावर सेवन, अंदर ले जाओगे तो क्या हो जाएगा फोर्टीन पावर जाएगा तो ये एक्स पे पावर सेवन हो जाएगा होल स्क्वायर, और यहाँ डी एक्स। तो हमें क्या मिल रहा है, हमें एफ एक्स का वैल्यू क्या मिल रहा है, फाइव एक्स पे power minus six plus seven x पे power minus eight upon यहाँ क्या मिल रहा है, वन अपॉन एक्स पे power five plus one upon x पे पावर सेवन प्लस टू का होल स्क्वायर डी एक्स, ऐसे मिल रहा है ना हमारे पास। तो ये हमारा हो गया फाइव एक्स पे power minus six plus seven x पे power minus eight upon x पे power minus five plus x पे power minus seven plus two whole square D. अब क्या करें इसमें, अब क्या कर सकते हैं इसमें, तुम ऐसे देखो कि यहाँ पे ये जो टर्म दे रखा है ना, अगर मैं इसको टी मानता हूँ तो इसको टी मानूँगा तो क्या होगा, इसको जब मैं डिफ्रेंशिएट करूँगा तो एक्स पे पावर क्या आ जाएगा, माइनस सिक्स, वो यहाँ दिख रहा है। और जब मैं इसे डिफ्रेंशिएट करूँगा तो एक्स पे पावर क्या आ जाएगा, माइनस एट, तो वो भी यहाँ दिख रहा है। और टू कांस्टेंट का डेरिवेटिव तो ज़ीरो हो जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो x पे power minus five plus x पे power minus seven plus two, इसको टी मान लेंगे। तो क्या हो जाएगा, माइनस फाइव एक्स पे power minus six minus seven x पे पावर माइनस एट, और यहाँ क्या हो जाएगा डी एक्स, और यहाँ क्या हो जाएगा डी टी। ठीक है, माइनस कॉमन निकालेंगे तो फाइव एक्स पे power minus six plus seven x पे power minus eight d x क्या बन जाएगा हमारा डी टी। अब जो हमारा एफ एक्स फंक्शन क्या लिखा हुआ है, वो लिखा है minus of minus five x पे power minus six plus seven x पे power minus eight d x upon, इसको तो हमने टी मान लिया ना, इसको तो टी मान लिया इसको, तो ये हो जाएगा टी, और ये पूरा मिलके क्या हो जाएगा डी टी, ये टी तो ये टी स्क्वायर हो जाएगा, ये डी टी हो जाएगा। तो हमें फाइनली क्या मिलेगा, one upon t square d t. तो ये क्या हो जाएगा, टी पे power minus two d t, तो ये माइनस, और यहाँ क्या हो जाएगा टी पे power minus two plus one upon minus two plus one plus का सी। ये यहाँ से माइनस और ये माइनस मिलके प्लस हो जाएगा, तो क्या मिलेगा हमें, हमें मिलेगा माइनस वन अपॉन और टू टी पे पावर माइनस वन आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन अपॉन टी प्लस का सी, और टी हमने क्या माना है, टी हमने माना है किसे, ये इसको टर्म को माना है ना टी, यहाँ देखो तो ये हो जाएगा x पे power minus five plus x पे power minus seven plus two is equals plus c. तो ये हमारा एफ एक्स फंक्शन मिल गया ना।
एक्स पे power minus five plus x पे power minus seven plus two plus का सी। अब फिर क्वेश्चन में क्या गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है f of zero is equals to zero, तो एफ ऑफ वन निकालना है हमें। तो एफ ऑफ ज़ीरो यहाँ से डालते, f of zero, f of zero तो ये ज़ीरो ये ज़ीरो, तो यहाँ पे क्या मिलेगा one by two plus c, और एफ ऑफ ज़ीरो भी ज़ीरो के इक्वल दे रखा है, तो यहाँ से हमें सी का वैल्यू क्या मिल गया माइनस वन अपॉन टू। तो finally f of, f of x क्या मिल जाएगा, एक्स पे power minus five plus x पे power minus seven plus two और सी का value minus one upon two. अब क्या बोल रहा है एफ ऑफ वन निकालने के लिए, तो एक्स की जगह वन डालेंगे तो ये हमें क्या मिल जाएगा one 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 two three four, one by four minus one by two, तो क्या हो जाएगा one minus two by four, क्या हो जाएगा माइनस वन बाई फोर। देख लो कोई ऑप्शन होगा minus one by four, B is the correct option. ठीक है, यहाँ से हमें क्या मिला B is the correct option. अब आते हैं हम लोग, ये क्वेश्चन नंबर टू है हमारा। क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोल रहा है कि अगर एक्स स्क्वायर जो है वो एन पाई के इक्वल नहीं है, ठीक है, एन पाई प्लस वन नहीं है, ठीक है, where n belongs to natural number, the set of natural numbers, ठीक है, the integrals d x is equals to. अब ये सब जो दे रखा होता है ना कंडीशन, अगर इसमें तुम्हारा दिमाग नहीं लग रहा है तो कोई बात नहीं है। इसमें क्या बोल रहा है कि इससे ना या दो चीज़ हो रहा होगा, या तो स्क्वायर रूट हमारा, अ, नॉन नेगेटिव हो रहा होगा, या फिर डिनोमिनेटर में क्या हो रहा होगा, डिनोमिनेटर में हमारा ज़ीरो नहीं हो रहा होगा। अगर x square n pi plus one के इक्वल नहीं है तो स्क्वायर रूट नॉन जनरली होता है, जो maximum most of the time होता है। इसके कारण जब भी स्क्वायर रूट के अंदर ऐसे लिखा हो ना एक्स स्क्वायर, तो इसको हम क्या लेते हैं, मॉड एक्स लेते हैं ना, इसको सीधे एक्स मान लो। क्यों? इस बिकॉज ये नॉन नेगेटिव है। यहाँ पे हम लोग देखते हैं इस इंटीग्रल का वैल्यू क्या है। तो इस इंटीग्रल को देख के हमारे दिमाग में क्या आएगा, हमारे दिमाग में सबसे पहले दिखेगा कि एक्स स्क्वायर माइनस वन है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस वन है, यहाँ भी सब में जगह एक्स स्क्वायर माइनस वन है। तो ये इंटीग्रल क्या बोल रहा है कि एक्स स्क्वायर माइनस वन को क्या मान लो, टी मान लो, यही बोल रहा है, टी मान लो, थीटा मान लो, कुछ भी मान लो, देखते हैं मान के। एज्यूम कर लिया हमने let x square minus one को हमने थीटा बोल दिया, तो यहाँ से हमें क्या मिल गया two x d x is equals to d theta. अब इंटीग्रल क्या है हमारा I is equals to x, और यहाँ पे क्या हो जाएगा two sine theta minus sine two theta.
अपॉन यहाँ पे क्या हो जाएगा टू साइन थीटा, ये तो बहुत ईजी हो गया, प्लस साइन टू थीटा। और डी एक्स क्या हो जाएगा, d x d theta upon two, two x. तो ये एक्स एक्स कैंसिल हो गया, वन अपॉन टू बाहर हो गया, तो ये वन अपॉन टू बाहर हो गया। और यहाँ पे ये जो लिखा है, चलो एक स्टेप और लिखता हूँ, टू साइन थीटा और माइनस साइन टू थीटा को मैं लिख सकता हूँ two sine theta into cos theta, और यहाँ भी मैंने लिख दिया two sine theta into two sine theta into cos theta, ऐसे लिख दिया, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास क्या मिल गया, डी थीटा। तो आई का वैल्यू हमें क्या मिला, one by two integral two sine theta common लेके न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से कैंसिल करा दिया, तो हमारे पास क्या मिलेगा, one minus cos theta upon one plus cos theta d theta. ये हो गया one by two, one minus cos theta क्या होता है, two sine square theta by two, और ये क्या होगा, two cos square theta by two. Two भी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से कैंसिल कर दिया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, root under tan square theta by two. तो डी थीटा ये हो गया one upon two integral root under, ये अब मॉड, मॉड टेन थीटा होगा ना, डी थीटा। अब इंडेफिनिट में याद रखना, इंडेफिनिट में मोस्ट ऑफ द केसेस में, मतलब 99% केसेस में ऐसे मॉड वॉड आए ना अंदर में, तो तुम एक तो पहले मॉड लो ही नहीं, मॉड को हटा दो, मतलब रूट अंडर ये डायरेक्ट है ना, रूट और स्क्वायर को कैंसिल कर दो, और अगर तुम्हें मॉड लिखना भी है तो इस मॉड को पॉजिटिव मान लो। ये मॉड वाला चक्कर कहाँ लगता है, डेफिनेट में, याद रखना डेफिनेट में मॉड को कभी इग्नोर नहीं करना है, उसके डेफिनेट में मॉड इग्नोर नहीं करना है। ये मॉड को तुम डायरेक्ट हटाओ, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन टू, यहाँ पे क्या हो जाएगा tan theta by two d theta. अब ये बताओ इंटीग्रल ऑफ टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, log sec x plus c, तो ये क्या हो जाएगा one by two log mod of sec theta by two into one upon coefficient of theta one upon two है प्लस का सी। तो ये टू और ये टू तो कैंसिल हो गया, तो हमें क्या मिला log of mod of sec, और थीटा हमने किससे माना एज्यूम किया एक्स स्क्वायर माइनस वन को, तो ये हो गया x square minus one upon two plus का सी। तो देख लो कौन सा ऑप्शन है।
वन अपॉइंट टू भी आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है। One upon two log sec square minus one upon two, ये हमारा B is the correct option. तो यहाँ से हमें क्या मिल गया? B is the correct option, B जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दे रखा है हमारे पास, क्या बोल रहा है कि एफ एक्स जो फंक्शन है वो इसके इक्वल है, ठीक है, for n is greater than equals to two, n का वैल्यू या तो दो है या दो से बड़ा है, और जी एक्स ये फंक्शन दे रखा है। जी एक्स जो फंक्शन दे रखा है वो एफ एक्स फंक्शन का एन टाइम्स कंपोजिशन है। एफ एक्स फंक्शन का क्या है? एन टाइम्स कंपोजिशन है। तो बोल रहा है कि इसका वैल्यू निकालो, इस इंटीग्रल का वैल्यू निकालो, क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास एफ एक्स फंक्शन क्या दे रखा है, एफ एक्स फंक्शन है हमारे पास x upon one plus x पे पावर एन पे पावर वन अपॉन एन, और जी एक्स फंक्शन क्या हमारे पास, जो जी एक्स है वो है F circle F circle F ऐसे ऐसे करके circle f x, n times composition है, ठीक है। अब यहाँ पे one plus n x n x दिख रहा है ना, ठीक है। तो पहले एक बार composition g x function find out, हमें इवेलुएट क्या करना है, इवेलुएट हमें करना है इंटीग्रल ऑफ एक्स पे power n minus two g x, ये हमें इवेलुएट करना है, इसी का वैल्यू हमें बताना है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें जी एक्स फाइंड आउट करना होगा। जी एक्स फाइंड आउट करने के लिए हमें सबसे पहले एफ फंक्शन का एन टाइम्स ये कंपोजिशन लेना होगा, तभी तो हमें जी एक्स मिलेगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, चलो एक बार कंपोजिशन लेते हैं, एफ ऑफ एफ एक्स, तुम ये क्या होगा, f x upon one plus f x पे पावर एन और होल पे पावर एक्स की जगह एफ एक्स डाल दिया। तुम करके देख लेना, ठीक है। इससे हमें, मुझे हिंट मिल गया कि क्या होगा, या इससे हिंट मिल गया क्या होगा, तुम करके देख लेना, यही आएगा हमारे पास, ये आएगा x upon one plus two x पे पावर एन पे पावर वन अपॉन एन, ये आएगा, ठीक है। अब दो बार कंपोजिशन लिया ना तो यहाँ पे आया दो। अब अगर मैं तीन बार कंपोजिशन लूँगा ना, लेने की जरूरत नहीं है तीन बार, एक ही बार से हमें आइडिया पता लग जाता है क्या होगा। X upon one plus three x पे पावर एन होल पे पावर एन। सेम लाइन पर अगर मैं एन टाइम्स कंपोजिशन लूँ ना तो क्या हो जाएगा, f circle f circle f circle f ऐसे करके कंपोजिशन ले लूँ मैं f of x, n times composition लूँ तो यहाँ पे आ जाएगा x upon one plus n x पे पावर एन पे पावर वन अपॉन एन, ये आ जाएगा। तो यही हमारा जी एक्स फंक्शन हो गया।
अब हमें इंटीग्रेट करना है एक्स पे power n minus two g x, integral of x पे power n minus two g x d x, इसको हमें इंटीग्रेट करना है। तो इंटीग्रल ऑफ एक्स पे पावर एन माइनस टू और जी एक्स हमारा क्या है, x upon one plus n x पे पावर एन पे one upon n d x, इसे हमें इंटीग्रेट करना है। अब कुछ नहीं, अब तो ये आसान हो गया। सबसे पहली बात, ये अगर हमारा आई इंटीग्रल है तो आई इंटीग्रल ये एक्स इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो पावर क्या हो जाएगा, एक्स पे power n minus one upon one plus n x पे पावर एन पे power one upon n d x, ठीक है, ऐसे हो गया ना। अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे तो बहुत आसान हो गया। ये जो है ना, इसको हम लोग क्या मान लेते हैं, टी मान लेते हैं। अब तुम बोलोगे कैसे टी मानने, पता कैसे चलेगा, बहुत बच्चे टी पे पावर एन भी मान लेंगे तो उससे भी काम चल जाएगा, बट थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, बिकॉज जो हमें आंसर निकालना है ना वो, वो चेक करना है किसमें, या ऑप्शन में चेक करना है। समझ में आ रही बात? यहाँ पे अगर तुम इसको टी मानोगे तो इसको टी मानने से क्या बेनिफिट हो रहा है, ये बेनिफिट हो रहा है कि जब तुम इसको डिफ्रेंशिएट करोगे ना तो ये वाला टर्म जनरेट होता हुआ दिख रहा है, हो रहा है ना, एन इंटू एक्स पे पावर एन माइनस वन। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि ये जो हमारे पास है इसको हमने टी एज्यूम कर लिया, इसको हमने क्या बोल दिया, वन प्लस एक्स पे पावर एन को, sorry one plus n x पे पावर एन को हमने टी बोल दिया। तो क्या हो जाएगा, एन स्क्वायर एक्स पे power n minus one d x क्या हो जाएगा हमारा डी टी। तो एक्स पे power n minus one d x क्या हो जाएगा हमारा d t upon n square. तो बस यहाँ पे काम चल गया हमारा। एक्स पे power n minus one d x क्या हो गया, ये तो डी टी अपॉन ये हो गया वन अपॉन टी पे पावर वन अपॉन एन, और डी एक्स क्या हो गया हमारा, एक्स पे power n minus one d x क्या हो गया d t upon n square. बच्चे बार बार बता रहा हूँ, ऑप्शन को भी ध्यान में रखना होता है, आंख बंद करके इंटीग्रेट नहीं करेंगे। अब ऐसा करने से क्या बेनिफिट हो गया अभी समझ में आएगा तुम्हें। यहाँ पे ये एन स्क्वायर है, कॉमन आ जाएगा, और यहाँ पे क्या होगा, टी पे power minus one upon n आ जाएगा, ठीक है, minus one upon n d t, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन अपॉन एन स्क्वायर और टी पे power minus one upon n plus one, और यहाँ पे क्या हो जाएगा minus one upon n plus one, ऐसे हो जाएगा ना, और यहाँ प्लस का सी वन अपॉन एन, और ये टी पे पावर क्या होगा एन माइनस या इसको तुम ऐसे ही लिख लो, ऑप्शन में वन माइनस करके दे रखा है ना, हाँ ठीक है। तो इसको तुम लिख लो one minus one upon n लिख लो, और यहाँ पे इसका एलसीएम लोगे तो क्या होगा, n minus one upon n ऐसे हो जाएगा, और प्लस का सी, ये एन और ये एन कैंसिल हो गया तो हमारे पास क्या मिलेगा, one upon n minus one और टी पे power one minus one upon n plus c. तो ये हो जाएगा one upon n minus one, और टी क्या हमारा, टी किसे माना हमने, one plus n, one plus n x पे पावर एन, इस पे power one minus one upon n plus का सी। यही होगा ऑप्शन क्या है, one upon n minus one, one upon n minus one, ये आ गया ना हमारा प्लस में है ना। हम्म, अच्छा ये ठीक है, ये बी वाला ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा। ये जो ऑप्शन है ना ये B, one upon n minus one, one plus n x पे power n, one minus one upon n, ठीक है। तो क्या यहाँ से हमें पता चला, this implies that B is the correct option. B हमारा क्या है, करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है, ओके।